Hello friends, welcome to our channel Next nine News. I am your host and दोस्त प्रांश राठौर। बॉलीवुड इंडस्ट्री में हमेशा ही अपने लाइफस्टाइल के जरिए सुर्खियां बटोरने वाली पॉपुलर एक्ट्रेस सोनम कपूर इन दिनों प्रेगनेंसी पीरियड को जमकर एंजॉय कर रही हैं। बीते कुछ दिनों पहले ही सोनम कपूर ने अपने पति आनंद आहूजा के साथ मिलकर सोशल मीडिया के जरिए इस गुड न्यूज़ को शेयर किया था। बताया था कि जल्द ही उनके घर किलकारियां गूंजने वाली हैं, सोनम कपूर मां बनने वाली हैं। इस गुड न्यूज़ को सुनने के बाद पूरे ही कपूर परिवार ने अपनी एक्साइटमेंट को जाहिर किया। सुपरस्टार AnilKapoor नाना बनने को लेकर इस वक्त काफी ज्यादा खुश हैं और नन्हे से मेहमान के स्वागत के लिए अभी से तैयारियों में जुट चुके हैं कपूर परिवार के साथ साथ आहूजा फैमिली के सदस्य। इसी बीच आपको बता दें, कपूर फैमिली के सदस्य एक एक करके अपने इंटरव्यूज में कई बातें भी शेयर कर रहे हैं। जानकारी के लिए आपको बता दें कि अब सोनम कपूर के भाई एक्टर हर्षवर्धन कपूर ने अपनी खुशी को जाहिर करते हुए आगे की प्लानिंग्स के बारे में बताया है। साथ ही साथ उन्होंने खुलासा किया है कि सोनम कपूर जब फैमिली प्लानिंग कर रही थी, इस बात के बारे में उन्हें कोई भी जानकारी नहीं थी। और आगे उन्होंने क्या कुछ कहा है कि जल्द ही वह अब मामा बनने वाले हैं। चले बताते हैं इस रिपोर्ट के जरिए। बॉलीवुड डीवा सोनम कपूर अपनी प्रेगनेंसी पीरियड को जमकर एंजॉय कर रही हैं। सोनम कपूर की तमाम तस्वीरें सोशल मीडिया पर चर्चा का विषय बनी हुई हैं। प्रेगनेंसी पीरियड के दौरान सोनम कपूर फोटोशूट्स कराती हुई नजर आ रही हैं। बेबी बम फ्लॉन्ट करती हुई देखी जा रही हैं इन तमाम तस्वीरों में। और इसी बीच सोनम कपूर की प्रेगनेंसी पर परिवार के सदस्य बातचीत भी कर रहे हैं। आपको बता दें, सोनम कपूर की प्रेगनेंसी को तीन महीने से ज्यादा का समय हो चुका है। ऐसे में जहां एक तरफ सुपरस्टार AnilKapoor ने अपनी खुशी को जाहिर किया, तो वहीं अब उनके बेटे एक्टर हर्षवर्धन कपूर ने अपनी खुशी को जाहिर किया है। हर्षवर्धन ने अपने इंटरव्यू में बताया है कि मैं एक भाई हूं, मुझे पता था कि वह कुछ समय के लिए बेबी आ, करने की प्लानिंग कर रही थी, इसलिए मेरे लिए ये आश्चर्यजनक नहीं था जितना फैंस के लिए रहा है, क्योंकि मैं इस तरह से इसकी उम्मीद कर रहा था। लेकिन मैं ये देखने के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ कि उसका जीवन कितना बदलने वाला है। वह कहते हैं कि आपने हमेशा अपने पेरेंट्स को पेरेंट्स बनते देखा है, क्योंकि आप उन्हीं से पैदा हुए हो।
लेकिन एक भाई बहन को पेरेंट बनते देखना बहुत ही रोमांचक हो सकता है कि आप भी माता-पिता बनना चाहते हो। आप जानते हैं कि मेरा क्या मतलब है। हर्षवर्धन ने बताया कि उनकी बहन सोनम और उनके जीजा आनंद आहूजा बेहद महत्वाकांक्षी हैं। उन्होंने बताया कि पेरेंट्स बनने के इंतजार में रिपीट उन्होंने बताया है कि दोनों ही पेरेंट्स बनते रिपीट उन्होंने बताया है कि वे उन्हें पेरेंट्स बनते देखने का इंतजार कर रहे हैं। मैं ये देखने के लिए वास्तव में उत्साहित हूं कि आनंद और सोनम, जिनका जीवन बहुत ही व्यस्त है और जो बहुत महत्वाकांक्षी लोग हैं, दोनों के पास बड़े करियर व मजबूत व्यक्तित्व हैं। मैं इसका संचालन रिपीट वे इसका कैसे संचालन करते हैं, क्योंकि मुझे यकीन है ये कुछ ऐसा है जो आपके जीवन को हमेशा के लिए बदलने वाला है। इसलिए मुझे लगता है कि बहुत से लोग उस कदम को उठाने से पहले बहुत सोचते हैं, इसलिए ये बहुत रोमांचक है। इसलिए मैं उनके सुरक्षित और सुचारू डिलीवरी के लिए भी प्रार्थना करता हूं। हर्षवर्धन काफ़ी प्रोटेक्टिव भाई हैं और सोनम कपूर के लिए वह यहां पर प्रार्थना करते हुए नजर आए हैं कि डिलीवरी नॉर्मल हो कि रिपीट और उनकी डिलीवरी के लिए प्रार्थना भी उन्होंने की है। वेल, मामू बनने को लेकर अब हर्षवर्धन भी काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हैं, स्वागत करने के लिए पूरी तरीके से तैयार हैं अपने नन्हे से आने वाले भांजे या फिर भांजी के लिए। आप सभी ने देखा जाना इस रिपोर्ट के जरिए अब हर्षवर्धन के बारे में कि कैसे उन्होंने अपनी खुशी को जाहिर किया है और वह भी अब नन्हे से मेहमान के स्वागत की तैयारियों में जुटे हुए हैं। खबरों की माने दावा किया जा रहा है कि इसी साल सोनम कपूर सितंबर के महीने में अपने पहले बेबी को जन्म दे सकती हैं। जानकारी के लिए आपको बता दें, आठ मई साल दो हज़ार अठारह में सोनम कपूर बिजनेस टाइकून आनंद आहूजा के साथ शादी के बंधन में बंधी थी। इस रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स जानने के लिए देखते रहिए next nine news.